और केन्या में टैक्स विरोध पर भड़की जनता ने संसद में ही आग लगा दी। केन्या की राजधानी नैरोबी की हालत तो विस्फोटक है। अब तक विरोध प्रदर्शन में पांच लोगों की मौत भी हो चुकी है। वहां अब इमरजेंसी जैसे हालात हैं और इसे देखते हुए भारतीय दूतावास ने वहां रहने वाले भारतीयों को सावधानी बरतने और बाहर ना निकलने की सलाह दी है।
टैक्स बिल पर धधक उठा केन्या, संसद में लगा दी आग, सड़क पर कत्लेआम, सरकार के खिलाफ विद्रोह, सड़क पर संग्राम। केन्या में टैक्स बढ़ाने वाले बिल के पास हो जाने के बाद वहां लोगों में गुस्सा ऐसा फूटा कि पूरा देश विद्रोह की आग में जल उठा। सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए लोग संसद की तरफ बढ़े और उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जो आज तक केन्या के इतिहास में नहीं हुआ था। प्रदर्शनकारियों के संसद में धावा बोलते ही सभी सांसद जान बचाने के लिए वहां से भाग खड़े हुए और इसके बाद लोगों की भीड़ ने संसद के एक हिस्से में आग लगा दी। संसद के अंदर घुसे लोगों ने जमकर तोड़फोड़ की। हालात इतने खतरनाक थे कि हिंसा के दौरान सांसदों को एक अंडरग्राउंड टनल के जरिए बाहर निकाला गया। वहां से आई एक तस्वीर में संसद परिसर के अंदर बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी बवाल करते दिखाई दिए। उन्हें वहां से खदेड़ने के लिए सुरक्षा बल के लोग उन पर गोली चलाते और उन पर आंसू गैस के गोले छोड़ते नजर आए। राजधानी नायरोबी से आई एक तस्वीर में संसद की सुरक्षा कर रहे कुछ जवान हथियारों के साथ पोजीशन लेते दिखाई दिए ताकि वो प्रदर्शन कर रहे लोगों को किसी भी सूरत में आगे बढ़ने से रोक सके। लेकिन हालात तब ज्यादा खराब हो गए जब सड़क पर लगाए गए बैरिकेड को तोड़ते हुए सैकड़ों की संख्या में प्रदर्शनकारी संसद परिसर में घुस गए। इसके बाद तो संसद की सुरक्षा में तैनात सुरक्षा बल के जवानों ने उन पर दनादन गोलियां दागनी शुरू कर दी।
नायरोबी में कम से कम पांच लोगों की इस हिंसा में मौत हो गई है और डेढ़ सौ से अधिक लोग घायल हुए हैं। केन्या में सरकार विरोधी प्रदर्शन को कुचलने की कोशिश पर संयुक्त राष्ट्र ने भी कहा है कि सरकार को संयम बरतने की जरूरत है।
Obviously, looking at what is going on in Nairobi and in, very, in Kenya, where Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen uh, connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel.
Kenya में कई हफ्तों से टैक्स बिल के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है। इस बिल के तहत राष्ट्रपति विलियम रूटो की सरकार देश में टैक्स बढ़ाने वाली है। इसके तहत देश में पढ़ाई से लेकर सभी जरूरी सेवाओं पर रेवेन्यू बढ़ाया जाएगा। प्रदर्शनकारियों ने केन्या के राष्ट्रपति रूटो पर आरोप लगाया है कि उन्होंने दो हज़ार बाईस में राष्ट्रपति बनने के बाद जनता के साथ धोखा किया है। प्रदर्शनकारियों ने आरोप लगाया कि रूटो ने गरीबों की मदद करने का वादा किया था। प्रदर्शन को देखते हुए राष्ट्रपति रूटो ने देश में सेना को तैनात करने की घोषणा की है और अब देश में इमरजेंसी जैसे हालात बने हुए हैं।